दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं Proficiency in English सब्जेक्ट के एमसीक्यू की। इससे पहले सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस वगैरह आपको करा दिए गए हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखते हैं किस तरह के आपके Proficiency in English के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि आपके बेसिक नॉलेज के ऊपर डिपेंड रहता है, ज़्यादा रटने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एक दो डेफिनेशंस पूछे जाते हैं, तो वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। English is our dash language, तो इंग्लिश कैसा लैंग्वेज है? तो इंग्लिश जो है हमारी इंटरनेशनल लैंग्वेज है, ठीक है। तो इंग्लिश हमारी इंटरनेशनल लैंग्वेज है। इसके बाद जो है which method is not meant to improve spelling, कौन सा मेथड जो है स्पेलिंग को इम्प्रूव करने के लिए नहीं है? तो हमारा जो डिक्टेशन मेथड है ये आपका स्पेलिंग इंप्रूव करता है, और इंसिडेंटल जो मेथड है ये भी आपका इंप्रूव करता है, ड्रिल मेथड भी इंप्रूव करता है। डायरेक्ट मेथड जो है इसमें जो है आपकी स्पेलिंग पे कोई ध्यान नहीं दिया जाता है, स्पेलिंग आपका इंप्रूव नहीं हो पाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन इसमें पूछा गया, what is the common problem of our schools, हमारे जो स्कूल हैं भारत में उनके क्या कॉमन प्रॉब्लम है? तो यहाँ पे देखिए सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है ओवर क्राउडेड क्लासरूम्स, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसलिए है क्योंकि आपका जो क्लासरूम है वहाँ पर टीचर तो एक ही है लेकिन बच्चों की संख्या ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। एक ही टेबल पे आप देखते हो बहुत सारे बच्चे जो है वो बैठे हुए दिखाई देते हैं। तो ये आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अच्छा, आपको NOTES प्राप्त करना है तो आप व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं। Which is not the specific aim of teaching prose, जो हम गद्य पढ़ाते हैं उस गद्य का पढ़ाने का मेन जो है मकसद नहीं है, वो पूछा है। नोट, ठीक है, नोट पूछा है आपसे, पूछा है नोट, ठीक है। तो आपको बताना है ये नोट जो है क्यों लगाया गया है। नोट का मतलब है कि गद्य जब हम पढ़ाते हैं, कोई प्रोज पढ़ाते हैं, तो उस प्रोज को पढ़ाने का स्पेसिफिक एम हमारा क्या नहीं होता है, तो हम जो है किसी क्वेश्चन का आंसर देने के लिए जो है बाध्य नहीं होते हैं प्रोज में, ठीक है। तो यहाँ पर जो हमारा क्या हो जाएगा, टू आंसर क्वेश्चंस, ये एम नहीं होता है प्रोज पढ़ाने का कि आंसर आप दीजिए उसका, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो गया। इसके बाद आ जाइए, आप जो प्रोज पढ़ते हैं उसमें फ्लुएंसी डेवलप होती है, ठीक है, स्ट्रक्चर प्रॉपरली डेवलप होता है, ठीक है, और वर्ड्स ऑर्डर भी आप अच्छे तरीके से पढ़ते हैं। Spelling is caught rather than taught, who has said this. तो इसमें पूछा गया है कि जो स्पेलिंग होता है उसको हमें पकड़ना पड़ता है, जो शब्दावली होती है उसको हमें पकड़ना पड़ता है, ठीक है ना, हम उसको पढ़ा नहीं सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है टॉट की जगह, मतलब टॉट नहीं कर सकता, हम उसको पढ़ाते नहीं है, बच्चे जो उसको जकड़ते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं, खुद पकड़ते हैं, ठीक है ना, कॉट करते हैं। तो ये जो कथन है ये क्या कहा था डब्ल्यू एस थॉम्सन ने। तो यहाँ पर जो है आपका डब्ल्यू एस याद रखना, आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है थॉम्सन की।
यहाँ पर देखिए letter written to friend and relatives, जो लेटर हम फ्रेंड को या रिलेटिव्स को लिखते हैं, अपने परिवार में लिखते हैं, वो सारे पर्सनल लेटर या फिर उसको बोलते हैं हम इनफॉर्मल लेटर, ठीक है। तो आपका पर्सनल लेटर लिखा होगा तो सही है और इनफॉर्मल लेटर होगा तो भी सही है। Health is dash then wealth, तो हेल्थ कैसा है, मोर इंपॉर्टेंट है, किससे, धन से, तो यहाँ पर जो है आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या हो जाएगा, a story of a person written by himself is called, जो स्टोरी खुद व्यक्ति के द्वारा अपने व्यक्ति अपने व्यक्तित्व के बारे में लिखा जाता है, ठीक है ना, वो स्टोरी क्या कहलाती है, ऑटो बायोग्राफी कहलाती है, ऑटो बायोग्राफी उसको कहते हैं हम। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें क्या पूछा गया आपसे, complete the sentence by using correct word. अब देखिए मैंने बताया कि जैसे कि कोई इसका फिक्स पैटर्न नहीं है, कोई देख रहे हैं आप कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो पैटर्न बिल्कुल फिक्स नहीं है कि कौन से चैप्टर से किस टाइप का क्वेश्चन पूछ लेगा, ठीक है। My father's wife is my, आपके पिताजी की जो पत्नी है वो आपकी क्या लगेंगी, मदर लगेंगी। तो यहाँ पर जो है देखो कितना सिंपल क्वेश्चन पूछा है, लेकिन फिर भी बच्चे यहाँ पे मिस्टेक करके आते हैं। इसके बाद जो है आपका पूछा गया है put in pairs of words in the same class, तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंगोज जो है, है और यहाँ पे गुआवा है। मैंगो और गुआवा क्या होते हैं, ये जो है सेम हो जाएंगे आपके, क्योंकि मैंगो और गुआवा क्या है, मैंगो गुआवा अगल बगल लिखोगे आप, एक जगह मैंगो लिखोगे उसके बगल में गुआवा लिखोगे। ड्रिंक और ईट, ठीक है, इसी तरह से आपका टेबल और चेयर, ठीक है, और सिस्टर एंड ब्रदर, तो इस तरह से आपका जो है ये पेयर पेयर बन जाएगा, ठीक है, लिख देते हैं इसको। तो इस तरह से पेयर बन जाएगा, देख सकते हो जैसे मैंगोज है, ठीक है, गुआवाज है, मैंगो और गुआवा क्या है, दोनों फल है। ड्रिंक और ईट आपस में आते हैं, पीना और खाना, टेबल और चेयर, कुर्सी और टेबल, और सिस्टर और ब्रदर, ठीक है। तो इस तरह से पेयर बनाने थे, इसमें बोला सेम पेयर बनाइए सेम क्लास के, मतलब कि आपके जिस चीज़ में वो आते हैं उसको आप आपस में लिख दीजिए, ठीक है। तो ऐसे डैश डैश करके या एंड एंड करके भी आप लिख सकते हैं। In which of the following countries English is not the first language, तो ऑस्ट्रिया में जो है इंग्लिश फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है, वहाँ पर जो है आपकी ऑस्ट्रिया में ज़्यादातर जर्मन बोली जाती है, यूके में, यूएसए में, कनाडा में यहाँ पर इंग्लिश बोली जाती है। pdf NOTES प्राप्ति के लिए आप संपर्क कर सकते हैं, सारे pdf आपको जो है सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव के मिल जाएंगे। The number of diphthongs in English are, तो डिप्थोंग्स जो है इंग्लिश में वो कितने हैं, तो टोटल जो हैं वो कितने प्रकार के हैं, डिप्थोंग्स हैं आपके, जो कि इम्प्रॉपर वॉवेल इन इम्प्योर वॉवेल्स कहलाते हैं, वो होते हैं आपके आठ, ठीक है। अभी आपके सिलेबस में नौ भी हो चुका है, ध्यान रखना है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has said reading make a full man, तो फ्रांसिस बेकन ने कहा है कि भैया जो पढ़ना है वो फुल मैन बनाता है, पढ़ाई जो है फुल मैन बनाता है।
Words that sounds the same and are spelled the same, यानी कि स्पेलिंग भी सही होती है, साउंड भी मतलब साउंड और स्पेलिंग दोनों ही सेम होती है, स्पेलिंग भी सेम होगी, साउंड भी सेम होगा, लेकिन मीनिंग अलग अलग होगा, तो उसको होमोनिम्स कहते हैं, ठीक है। होमोनिम्स की ये परिभाषा है। अगर एग्जाम्पल पूछे तो आप बता सकते हो, जैसे कि आप बोल सकते हो रिंग। अब रिंग जो है, आप लेडीज़ को ले जाओगे तो लेडीज़ बोलेगी व्हाट ए ब्यूटीफुल रिंग, तो वो अंगूठी की बात कर रही है। आप किसी बच्चे से बोलोगे go and sit over that ring, तो वहाँ पर जो कोई रिंग बना होगा, कोई गोला बना होगा, उसमें वो बैठेगा। इस तरह से बहुत सारे जो है आपके स्पेलिंग्स हैं जो सेम रहेंगे, रिंग रिंग दोनों ही रिंग थे, आर आई एन जी और आर आई एन जी, लेकिन दोनों का मीनिंग अलग अलग निकल रहा था। तो इसी तरह से हम कहते हैं कि इनको क्या बोलते हैं हम, इनको बोलते हैं होमोनिम्स, ठीक है। ये रिंग की मतलब ये ये मैंने रिंग का आपको एग्जांपल दिया, इसके अलावा बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिसका मतलब आप सोच भी नहीं सकते, इतने सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जिनको आप कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से अगर मैं होमोनिम्स का दूसरा एग्जाम्पल लूँ होमोनिम्स का, तो आप बता सकते हैं इसमें जैसे कि आपका राइट है, आर आई जी एस टी, तो राइट मतलब क्या होता है, सही भी होता है, जिसको हम बोलते हैं ना आपका क्वेश्चन राइट है, तो राइट मतलब सही होता है, R I H R I G S T बोलते हैं उसको भी। और एक बोलते हैं टेक द राइट टर्न, ठीक है ना, तो वो भी राइट है, लेकिन राइट मतलब सीधा है ना, कि आपको सीधे मुड़ना है, या फिर वो बाएं दाएं जो भी आपको लेफ्ट और राइट बोलते हैं, तो वो भी राइट की स्पेलिंग सेम होती है। और जो हमारी कोई क्वेश्चन है वो बोलते हैं हाँ आपने इसको राइट किया है, वो भी स्पेलिंग सेम होती है। देखो यहाँ पर बोल रहा है कि सेम रहेगा साउंड, राइट ही बोलेंगे, राइट को रिंग को रिंग ही बोल रहे हैं, स्पेलिंग भी उसकी सेम है, लेकिन मीनिंग अलग अलग निकल रहे हैं। तो ऐसी जो चीज़ें होती हैं, ऐसे जो वर्ड्स होते हैं उसको होमोनियम्स बोलते हैं। चाहे हम बोल सकते हैं आप letter, L E double T E R, letter मतलब पत्र भी होता है और लेटर मतलब अल्फ़ाबेट भी होता है, ए बी सी डी भी लेटर होते हैं, सेम स्पेलिंग होती है, लेटर ही बोला जाता है, उसको भी लेटर बोला जाएगा और पत्र को भी लेटर बोला जाता है, दोनों ही लेटर की स्पेलिंग सेम होती है, L E double T E R, ठीक है। इस तरह से आप बता सकते हो पार्क। अब पार्क जो होता है आप जानते हो पार्क किसको बोलते हैं, मैं पार्क में जा रहा हूँ, तो आप पार्क में जा रहे हो तो पार्क मतलब आपका क्या हो गया कि वो जो बगीचा टाइप में होता है, आपके घर के आसपास में कोई पार्क होगा जहाँ पे आप खेलते होगा, तो पार्क की स्पेलिंग होती है पी ए आर के। लेकिन अगर आप बोलोगे कि मैं गाड़ी पार्क करके आता हूँ तो वो पार्क में नहीं जा रहा है, वो पार्किंग में जा रहा है, लेकिन उसको भी वो पार्क बोलता है कि वहाँ खड़ी करके आ रहा हूँ, तो उसका भी स्पेलिंग पार्क ही होता है। तो इस तरह से बहुत सारे स्पेलिंग्स हैं जो आपको बताती हैं कि होनियन होमोनियम्स हैं, स्पेलिंग सेम होती है, साउंड सेम होता है, लेकिन मीनिंग अलग अलग निकल जाती है, तो उसी को होमोनियम्स बोलते हैं। और कई बार पूछा जाता है। होमोफोन्स मैंने बता रखा है, NOTES में सब कुछ दे रखा है, ठीक है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्या पूछ रहा है, There are three degrees of adjectives. Adjective के आपके तीन डिग्रीज होते हैं, कौन कौन से हैं तो आपके सामने मैंने लिखा है, आपको याद रखना है, पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव। कभी कभी पॉजिटिव के बारे में आपसे पूछ लेगा, पॉजिटिव का एग्जाम्पल दीजिए, कंपैरेटिव का एग्जाम्पल दीजिए और सुपरलेटिव का एग्जाम्पल दीजिए। तो आपको इनके एग्जाम्पल्स को पढ़ लेना है, कभी कभी पूछता है एग्जामिनर, ठीक है, आपको डराने के लिए। अब यहाँ पे to know a new language it is urgent that the learner knows it. तो कैसे अगर कोई नॉलेज आप नया मतलब भाषा सीखते हैं तो यूज़र कैसे उसको सीख सीख सकता है, तो सोशली सीख सकता है। सोशली मतलब कि अपने आसपास में जो सोसाइटी है उससे कोई नई लैंग्वेज जो है लर्न कर सकता है। आप कहीं भी चले जाइए, आप वहाँ की भाषा, अगर आप कुछ दिन वहाँ पर रहते हैं तो आप वहाँ की भाषा जो है सीख सकते हैं, ठीक है। We write the spoken word, the written और the printed word are nothing but a symbol of the spoken words. This statement given by, तो इस स्टेटमेंट को किसने दिया था, तो इसको देने वाले थे एफ जी फ्रेंच, ठीक है। तो यहाँ पे आपका फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ये ऑप्शन करेक्ट हो जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें आपके पूछा गया है among the four skills of language writing came at. तो राइटिंग कब आता है, सबसे लास्ट में आता है। उससे पहले आपके जो है, सबसे पहले तो आपका जो लिसनिंग है ना, लिसनिंग आ जाता है, उसके अलावा स्पीकिंग आ जाता है, रीडिंग आ जाता है, फिर राइटिंग आता है। तो लिसनिंग आपका पहला है, फर्स्ट प्लेस पे लिसनिंग आती है, सेकंड प्लेस पे जो है आपकी स्पीकिंग आती है, जो आप पहले सुनते हो, फिर आप सेकंड प्लेस पे बोलते हो, ठीक है, थर्ड प्लेस पे आप पढ़ते हो, और फोर्थ प्लेस पे क्या करते हो, आप लिखते हो। तो राइटिंग कहाँ पे आ रहा है, फोर्थ प्लेस पे, तो यहाँ पे आपका फोर्थ ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट प्लेस पे क्या आ रहा है, दोबारा बोल रहा हूँ, लिसनिंग। सेकंड प्लेस पे क्या आता है, स्पीकिंग। थर्ड प्लेस पे क्या आता है, रीडिंग, और फोर्थ प्लेस पे क्या आता है, राइटिंग, जो कि आपसे यहाँ पे पूछा गया है। तो राइटिंग स्किल जो है ये फोर्थ प्लेस पे आता है। इसको हम शॉर्ट फॉर्म में एल एस आर डब्ल्यू बोलते हैं, listening, speaking, writing, sorry reading और writing, L S R W. Next जो क्वेश्चन है, which of the following groups does not belong to the organs of speech. देखिए रेस्पिरेटरी सिस्टम हमारा ऑर्गन ऑफ स्पीच में आ जाता है क्योंकि हम सांस लेते हुए बोलते हैं, और आर्टिकुलरी सिस्टम भी आता है, हमारा आर्टरी वेन्स सारे काम करते हैं, फोनेटरी सिस्टम भी आता है। डाइजेस्टिव सिस्टम का इसमें आपके ऑर्गन्स ऑफ स्पीच में काउंट नहीं होता, तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, डाइजेस्टिव सिस्टम। इसके बाद जो है the number of diphthongs in English are, तो इंग्लिश में डिप्थोंग्स कितने होते हैं, तो अभी अभी मैंने आपको थोड़ी देर जस्ट पहले बताया था, आपको याद होगा। तो मैंने यहाँ पे अभी अभी जो ऑप्शंस थे उसके हिसाब से बताया था कि डिप्थोंग्स जो है वो आठ होते हैं, ठीक है, लेकिन आपके सिलेबस में नौ भी किया गया है, तो आठ और नौ दो भी दोनों में से दिखेगा तो आप नौ पे टिक करोगे, आठ दिखता है तो आठ पे टिक करोगे। डिप्थोंग्स कितने होते हैं, नौ होते हैं या फिर आठ होते हैं। इनको डिप्थोंग्स को हम जो है इम्प्योर वॉवेल्स भी बोलते हैं।
King Ashoka dash for a journey, तो अशोका जो है एक जर्नी के लिए गया, तो अप नहीं होगा, ऑफ नहीं होगा, इन नहीं होगा, क्या होगा, सेट आउट हो जाएगा, ठीक है, आउट यानी कि गया। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, there are dash bird on the tree, तो देयर आर मैनी बर्ड्स होगा, आप अच्छी तरह से जानते हो, there are many birds on the tree. अब इसका आप देख सकते हो किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, पैटर्न बिल्कुल फिक्स नहीं है, कहाँ से कैसा क्वेश्चन पूछ लेगा आपसे। आपको बस अपना सिंपल माइंड थोड़ा सा याद रखना है, माइंड को थोड़ा सा तेज चलाना है, आराम से सारा क्वेश्चन हो जाएगा, कुछ भी आपको ढीला नहीं पड़ेगा, ठीक है, आराम से आप सारे क्वेश्चंस कर सकते हो। अगर आपने <clears throat> हमारे पुराने वीडियोस अभी देखे हैं, जो अभी मैंने एक महीने पहले जो आपके एग्जाम की नई टाइम टेबल आई, पुरानी टाइम टेबल थी, तब उस समय मैंने डाल दिया था, तो उसको पढ़ लिया होगा या उससे नोट्स बना लिए होंगे, नहीं बनाए हैं तो ले लीजिए, अभी भी समय है, आप पढ़ सकते हैं, दिन रात मेहनत करके भी आप सारे सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं, एक बार दो बार रिपीट कर सकते हैं, ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी आपको। The teacher came dash the class, तो टीचर कहाँ आया, क्लास में आया, तो इन टू द क्लास हो जाएगा, तो the teacher came into the class. बहुत ही सिंपल से आप देख सकते हो कितना सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है इसमें। ये पांचों क्वेश्चन अगर आपको आते तो पाँच नंबर यहाँ पे सीधे सीधे मिल जाते। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। द सेकंड लैंग्वेज जिसको हम एल टू बोलते हैं इज डैश, तो क्या है, कॉट, पकड़ते हैं क्या हम सेकंड लैंग्वेज को, जो इंग्लिश लैंग्वेज है वो सेकंड लैंग्वेज है, तो क्या हम उसको पकड़ते हैं, और क्या तो ब्रॉट, या तो हम लाते हैं उसको या लाना, ठीक है, और टॉट यानी कि पढ़ना, हम पढ़ते हैं उसको, या फिर बॉट यानी खरीदते हैं, तो हम क्या करेंगे, हम बताएंगे हम टॉट करते हैं यानी कि पढ़ते हैं, पढ़ाया जाता है हमें। Second language is taught by teachers. आगे क्या है, इसने नहीं दिया है, आपको केवल घुमाया, इसने कॉट ब्रॉट बॉट दे दिया है, तो आपको समझना चाहिए कि स्पेलिंग क्या दिया गया, बस आपको समझना है बस क्वेश्चन को, क्या बोल रहा है यार, क्या कर रहा है ये। सेकंड लैंग्वेज इज टॉट, पढ़ाया जाता है। Speaking is a dash skill, तो स्पीकिंग को हम क्या बोलते हैं, तो स्पीकिंग जो हम बोल रहे हैं, मैं बोल रहा हूँ तो आप सुन रहे हैं, यानी कि मैं प्रोड्यूस कर रहा हूँ और आप सुन रहे हैं, या मैं एक्सप्रेस कर रहा हूँ तो आप सुन रहे हैं, तो स्पीकिंग मेरी प्रोडक्टिव या एक्सप्रेसिव स्किल होती है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, complete the stages of teaching reading, pre reading, while reading. देखो हमारी रीडिंग आती है, फिर उसके बाद में प्री रीडिंग आती है, फिर वाइल रीडिंग आती है, फिर उसके बाद में पोस्ट रीडिंग आती है, ठीक है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, कई बार, एक बार नहीं कई बार। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं।
The biographical sketch gives a brief overview of a, तो बायोग्राफिक किसकी होती है? बायोग्राफी जो है पर्सन की लाइफ की होती है, ठीक है। बायोग्राफी किसकी होती है? पर्सन के लाइफ की होती है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पूछा गया आपसे dash is the term use to indicate whether the subject is doing और रिसीविंग द एक्शन, तो वो होता है आपका वॉइस, एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस, ठीक है ना। तो इसको हम बोलते हैं voice. Voice is the term use to indicate whether the subject जो करता है वो कुछ कर रहा है या फिर कर, करना चाहता है या कर रहा है या फिर वो रिसीव कर रहा है एक्शन को, ठीक है, करना कर रहा है या फिर कुछ करने का प्रयास करने वाला है, जो हम बोलने वाले हैं उसको रिसीव कर रहा है। तो वॉइस जो होता है एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस आप जानते हो, सक्रिय और निष्क्रिय। इसके बाद जो है diphthongs are also known as, तो डिफ्थोंग्स को हम क्या बोलते हैं? इम्प्योर वॉवल्स बोलते हैं। मैंने बताया कि ये आठ थे, अभी आपके ये नौ भी ऑप्शन में आता है, तो आपको ध्यान रखना है। अगर आपको देता है कितने होते हैं तो आठ होते हैं, अगर आठ की जगह नौ ऑप्शन दिया है तो नौ पे भी जा सकते हो, लेकिन जनरली आपको जो है आठ ही मैक्सिमम आपको आठ देगा या तो नौ देगा, ठीक है। तो दोनों नहीं देगा, दोनों में देने का मतलब उसको गलती कर रहा है वो, फिर तो आपको आठ पे टिक करना है, नौ तो नहीं होते हैं। आपके कॉन्सोनेंट में आपके इक्कीस कॉन्सोनेंट हो जाएंगे और बाकी बचे पाँच वॉवेल्स हो जाते हैं। इक्कीस कॉन्सोनेंट इसलिए लिया जाता है क्योंकि वाई जो है वो सेमी वॉवेल होता है। वाई जो होता है ए बी सी डी में वाई जो होता है वो सेमी वॉवेल होता है, इसीलिए उसको कॉन्सोनेंट और कॉन्सोनेंट में और वॉवेल्स में काउंट नहीं किया जाता, ठीक है, वो कॉमन हो जाता है, दोनों के लिए काम कर सकता है वाई। इसीलिए हम बोलते हैं कि वॉवेल्स पाँच होते हैं और कॉन्सोनेंट बीस होते हैं। लेकिन कई बच्चों का कन्फ्यूजन होता है कि कॉन्सोनेंट इक्कीस होते हैं, बिल्कुल सही बात है आपकी, इक्कीस होते हैं, लेकिन वाई जो है सेमी वॉवेल होता है, तो हम इसको वॉवेल में भी रख सकते हैं और कॉन्सोनेंट में भी रख सकते हैं। ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, कई बार एग्जामिनर आपको घुमाता है। प्योर वॉवेल्स जो होते हैं वो बारह होते हैं और टोटल जो वॉवेल्स साउंड होते हैं वो बारह प्लस आठ, इम्प्योर वॉवेल्स और वॉवेल्स, वॉवेल्स मतलब स्वर, यहाँ पे भी वॉवेल्स मतलब स्वर, ये आठ और बारह कितने हो गए, बीस हो गए। तो बीस होते हैं आपके, पांच वॉवेल से बीस साउंड निकलते हैं, पांच वॉवेल से बीस साउंड निकलते हैं, मैंने नोट्स में बताया हुआ है। पांच वॉवेल से, पांच वॉवेल कौन कौन से होते हैं, ए ई आई ओ यू, ठीक है, जिसको हम स्वर बोलते हैं। तो हमारे ए ई आई ओ यू जो इंग्लिश में स्वर है, इन पांच स्वर से हमारे ध्वनियाँ जो है बारह प्लस आठ बीस निकलती हैं ध्वनियाँ, जिसमें से बारह जो होते हैं ये प्योर वॉवेल्स होते हैं, जिसको हम मोनोप्थोंग्स कहते हैं, मोनोप्थोंग्स, ठीक है। और जो है बचे हुए बारह में से, बीस में से बारह इधर आ गए तो आठ बचे हुए उनको इम्प्योर वॉवेल्स बोलते हैं, जिनको हम बोलते हैं डिप्थोंग्स, ठीक है, ध्यान रखना है आपको।
कॉन्टोइड्स पूछ सकता है, तो नोट्स में मैंने सब कुछ बताया, कॉन्टोइड्स कितने होते हैं, वोकोइड्स कितने होते हैं, ये सब कुछ थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। Which of the following method improves pronunciation, तो कौन सा मेथड जो है प्रोनाउंसिएशन इंप्रूव करता है, तो इमिटेशन मेथड भी करता है, फोनेटिक मेथड भी करता है और सब्सिडरी मेथड भी करता है, यानी कि सारे इसमें सही आंसर हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं, meaning of grammar is the set of formal patterns in which the words of a language are arrange in order to convey larger meanings, who said this statement. तो इसको डब्ल्यू नेल्सन ने कहा था, इसका नाम इस तरह से भी आ सकता है डब्ल्यू एन फ्रांसिस। डब्ल्यू का मतलब डब्ल्यू यहाँ पर है और एन का मतलब होता है नेल्सन, ठीक है। तो डब्ल्यू एन लिख देगा तो आप बोलोगे यार नेल्सन तो दिखाई नहीं दे रहा, फ्रांसिस लिख दिया तो मैं तो गलत हो जाऊंगा, ऐसा नहीं है, ध्यान रखना। डब्ल्यू एन फ्रांसिस जो है इसके स्टेटमेंट करता है। Which of the following is the kind of verb, तो देखो वर्ब जो है ट्रांजिटिव भी होता है, इनट्रांजिटिव भी होता है, ऑक्सिलरी भी होता है, यानी कि ऑल ऑफ द अबव इसके सही आंसर है। नोट्स प्राप्ति के लिए आप व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं। वोकोइड्स जो है, वोकोइड्स को हम क्या करते हैं, वोकोइड्स को हम प्योर वॉवेल्स बोलते हैं, ठीक है। वोकोइड्स को हम जो है प्योर वॉवेल्स बोलते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें आपसे पूछा क्या गया है, the number of consonant sounds in English are. तो कॉन्सोनेंट साउंड्स की बात कर रहे हैं। कॉन्सोनेंट साउंड्स अभी अभी मैंने थोड़ा सा थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि कॉन्सोनेंट साउंड्स जो होते हैं वो कॉन्सोनेंट तो 21 होते हैं, केवल कॉन्सोनेंट पूछता तो हम बोलते हैं कि 21 होते हैं, ठीक है। लेकिन हमारे से कॉन्सोनेंट नहीं पूछा है, इसने साउंड पूछा है। तो ये जो 21 व्यंजन होते हैं, कॉन्सोनेंट को व्यंजन बोलते हैं, तो 21 व्यंजन होते हैं इंग्लिश में ए ई आई ओ यू को छोड़ करके। आप ए बी सी डी पढ़ते हैं तो ए बी सी डी में ए से लेके जेड तक में से ए ई आई ओ यू ये पांच चीज़ें निकाल दीजिए तो 26 होते हैं। 26 में से 5 गए तो 21 बचे। 21 में वाई भी जो है आपका कॉन्सोनेंट भी हो सकता है, वॉवेल्स भी हो सकता है, लेकिन देखो यहाँ पे 20 का ऑप्शन नहीं दिया है, ठीक है। तो 21 होते हैं आपके कॉन्सोनेंट, लेकिन साउंड टोटल कितने होते हैं, तो साउंड होते हैं 24, ठीक है। लेकिन अब तो 25 भी कर दिया है आपके सिलेबस में, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, 24 दिया हो तो 24 करना है, 25 देगा तो 25 करना है, 23 और 26 नहीं आएंगे। क्लियर हुआ? तो 24 इसका सही आंसर हो जाएगा। ना number of consonant sounds in English are total कितने होते हैं, 24 होते हैं। तो साउंड्स की बात कर रहा है, 21 व्यंजन मिलकर के 24 ध्वनियां उत्पन्न करते हैं। 21 व्यंजन मिलके 24 ध्वनियां पू-, उत्पन्न करते हैं। तो मैंने बताया कॉन्सोनेंट तो होते हैं 21, लेकिन साउंड जो होते हैं वो कितने होते हैं, 24 होते हैं। ये ध्यान रखना है आपको। यहाँ पे समझ लीजिए, इस तरह से मैं मिला दूं तो साउंड्स जो होते हैं वो तो आपके 24 होते हैं, और व्यंजन की कॉन्सोनेंट की बात करूं तो ये जो आपके 21 होते हैं, ठीक। इस तरह से आप समझ सकते हैं कि कॉन्सोनेंट जो है वो 21 होते हैं और साउंड जो होते हैं वो 24 होते हैं। तो 24 जो है इसका सही हो जाएगा आंसर। इसके बाद जो देखिए, A word use before a noun और pronoun to show some relationship is called, तो हम उसको बोलते हैं प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन मतलब उस वाक्य से पहले लगना, प्री मतलब पहले और पोजिशन मतलब जानते हो जहां पे लगेगा, तो प्री मतलब प्रीपोजिशन, ठीक है। इसके बाद जो है which of the following is productive skill of English. Productive जो हम दूसरे को बता सकते हैं, जैसे कि मैं स्पीक कर रहा हूं तो आप दूसरे लोग सुन सकते हैं, मैं कुछ लिख रहा हूं तो दूसरे लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे राइटिंग एंड स्पीकिंग दोनों ही आपके प्रोडक्टिव स्किल हैं, ठीक है। लेकिन रीडिंग कर रहे हैं तो आप रीड कर रहे हैं, आप दूसरों को नहीं बता रहे हैं कि आप रीड कर रहे हैं, ठीक है। अपने मन में भी रीड कर सकते हैं आप, आप क्या रीड कर रहे हैं किसी को पता ही नहीं चलेगा। स्पीक कर रहे हैं तो ये आपका प्रोडक्टिव है, लेकिन ये जो है आपका रिसेप्टिव स्किल है, तो ये आपको ध्यान रखना है। लिसनिंग जो है आपका, लिसनिंग मतलब आप सुन रहे हो यानी रिसीव कर रहे हो, तो ये आपकी रिसेप्टिव स्किल है। रीडिंग कर रहे हो ये भी आप अपने अंदर ले रहे हो, तो ये भी आपका रिसेप्टिव स्किल है। राइटिंग कर रहे हो तो ये प्रोडक्टिव स्किल है, लेकिन यहाँ पर लिसनिंग जो है ये रिसेप्टिव स्किल है। तो यहाँ पे जो जोड़ी है वो सबसे सही जोड़ी है, राइटिंग एंड स्पीकिंग, दोनों चीज़ें दूसरे आपकी सुन सकते हैं। राइटिंग मतलब आप लिख रहे हो तो कोई पढ़ सकता है और आप बोल रहे हो तो कोई सुन सकता है, तो दोनों ही प्रोड्यूस कर रहे हो आप। Which of the following method improves pronunciation, तो अभी अभी मैंने बताया था प्रोनाउंसिएशन जो आपका इंप्रूव करेगा वो मेथड इमिटेशन मेथड भी है, फोनेटिक मेथड भी है और सब्सिडरी मेथड भी है, यानी कि ऑल ऑफ the above इसका सही आंसर हो जाएगा। How many vocal sounds are there in English, तो इंग्लिश में मैंने बताया था कि टोटल मिला के 20 प्लस 24 44 साउंड होते हैं, लेकिन MP Board में एक साउंड को एक्स्ट्रा ले लिया गया, इसीलिए 45 साउंड होगा। तो यहाँ पे 45 is the right answer. Sound की बात कर रहा है, ध्वनियों की बात कर रहा है ये। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is receptive skill. Receive करने की स्किल को हम रिसेप्टिव स्किल कहते हैं। लास्ट ईयर भी पूछा गया था। तो यहाँ पे देख सकते हो आपका जो लिसनिंग और रीडिंग है, लिसन कर रहे हो आप रिसीव कर रहे हो, रीड कर रहे हो आप रिसीव कर रहे हो, इसको रिसेप्टिव स्किल भी बोलते हैं, इसको पैसिव स्किल भी के नाम से भी जाना जाता है, इसको इनपुट स्किल के नाम से भी जानते हैं और इसको हम बोलते हैं स्किल फॉर कंप्रीहेंशन भी। तो इसके चार नाम हैं, ध्यान रखना है, ठीक है। इसको कौन कौन से स्किल बोलते हैं, तो रिसेप्टिव स्किल भी बोलते हैं, पैसिव स्किल भी बोलते हैं, इनपुट स्किल भी बोलते हैं और स्किल फॉर कंप्रीहेंशन भी बोलते हैं। इसके अलावा जो स्पीकिंग और राइटिंग है, यानी कि आप जो बोल रहे हो और जो लिख रहे हो, इसको आउटपुट स्किल बोलते हैं या प्रोडक्टिव स्किल बोलते हैं या एक्टिव स्किल बोलते हैं या स्किल फॉर एक्सप्रेशन बोलते हैं। आप एक्सप्रेस कर रहे हो, स्पीक करके किसी को एक्सप्रेस कर रहे हो या राइट करके किसी को एक्सप्रेस कर रहे हो, ठीक है। तो इस तरह का ये क्वेश्चन है, इसमें मैंने दो तीन तरह के आपको चीज़ें बता दी हैं, ठीक है। अब आ जाइए, which type of grammar is known as formal grammar. तो फॉर्मल ग्रामर जो होता है उसको हम थ्योरेटिकल ग्रामर के नाम से भी जानते हैं या इसको सेकंड जनरेशन ग्रामर के भी नाम से जानते हैं, ठीक है। ये ध्यान रखोगे आप, इसको सेकंड जनरेशन ग्रामर के नाम से भी जानते हैं, इसको फॉर्मल ग्रामर भी बोलते हैं और इसी को हम थ्योरेटिकल ग्रामर भी बोलते हैं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नोट्स प्राप्ति हेतु आप यहाँ पे संपर्क कर सकते हैं। कई बार क्वेश्चंस आपसे इस तरह से पूछेगा, जैसे कि आपने देखा यहाँ पर ये पांच क्वेश्चंस जो हैं बहुत ही सिंपल से आपका प्रोडक्टिव स्किल का पूछ लिया, रिसेप्टिव स्किल का पूछ लिया, आपसे कुछ भी पूछ सकता है, छोटे बड़े किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो को देख करके कुछ ना कुछ आपने बेहतरीन समझा होगा। अगर वीडियो को ध्यान से सुनते हो, स्किप नहीं करते हो तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। स्किप करके भागते हो तो बाकी तो आपके एग्जाम में आपको पता चलेगा ही कि आप क्या कर पाओगे, ठीक है। आशा करता हूँ कि आप नोट्स प्राप्ति के लिए अगर आपने नहीं लिया है तो ले सकते हो, बाकी आपकी मर्जी है, वीडियो के थ्रू पढ़ सकते हो। सब्जेक्टिव के वीडियो हमने अपलोड कर दिए हैं, वो ऑलरेडी चैनल पर उपलब्ध हैं, आप Playlist में चेक कर सकते हो। Playlist हमेशा वीडियो स्क्रीन पे आती रहती है, आप चाहे तो अभी टच कर सकते हैं, आपके सामने आ रही है, या फिर आप डिस्क्रिप्शन में जाके Playlist को ओपन कर सकते हैं। सब कुछ अवेलेबल है, उपलब्ध है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बस पढ़ने की आवश्यकता है। Thank you very much, have a good day.